हेलो दोस्तों welcome back to my channel. मेरा नाम है यश गौतम और आप देख रहे हैं Yashu Gautam videos. And first of all happy Holi सबको। मैं ये वीडियो चाहे बाद में आ रही है लेकिन मैं बना तो होली से पहले ही रहा हूँ, तो हैप्पी होली सबको। और आज इस video में हम एक रिव्यू वीडियो बनाने वाले हैं। मैं पहले तो सोच रहा था एक अनबॉक्सिंग वीडियो बना दूँ, कुछ न्यू प्रोडक्ट आया है मेरे पास, मेरे कज़न या मेरे दोस्त ने लिया है तो, बट रिव्यू वीडियो ज़्यादा प्रीफर लगी मेरे को यार। हर बार अनबॉक्सिंग की कोई वीडियो बना के डालना उस पर कुछ मज़ा नहीं आ रहा था, तो मैंने कहा कुछ न्यू ट्राई करते हैं। तो ये रिव्यू वीडियो है। इस फ़ोन को मेरा कज़न ऑलमोस्ट टेन डेज़ से यूज़ कर रहा है, तो देखते हैं इसके रिव्यू वीडियो। और मैंने ऑलमोस्ट दो दिन से यूज़ कर रहा हूँ इसे, तो देखते हैं इसके रिव्यू। ये रिव्यू वीडियो इसलिए होने वाली है क्योंकि इसमें मैंने एक न्यू प्रोडक्ट लिया था रिव्यू के लिए और वो प्रोडक्ट यहाँ भी रखा हुआ है। अब इसके कुछ स्पेसिफिकेशंस वगैरह और फीचर्स के बारे में और बजट एज यूजुअल वीडियो के लास्ट में ही मैं बताऊंगा, तो ये वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो इसमें हम vivo के एक न्यू फ़ोन जो अभी लेटेस्ट लॉन्च हुआ है उसके बारे में हम बात करेंगे, जिसका नाम भी मैं बता दूं, I know दो क्लिप्स में बता नहीं पाया। इसका नाम है VIVO Y20G और ये आपको ऑनलाइन मार्केट में कहीं नहीं मिलेगा, ये क्रोमा शॉप्स में मिलेगा, वो भी आपको ऑनलाइन चेक करना पड़ेगा। ये आपको ऑफलाइन ही मिलना प्रेफर है ये फ़ोन, और ऑफलाइन ही मिलेगा। आप कितना भी सर्च कर लीजिए, ये ऑनलाइन ना अमेज़ोन पे मिलेगा, ना फ्लिपकार्ट पे, ना किसी अदर वेबसाइट पे, क्योंकि मैं सारी रिसर्च करके बैठा हुआ हूँ। और अब इसके कुछ स्पेसिफिकेशंस की बात करते हैं। जो इसका वेरिएंट मैंने लिया है वो है चार G B RAM, sixty four G B storage वाला, और ऑलमोस्ट कह सकते हैं बजट के अंदर आ रहा है। और कुछ स्पेसिफिकेशंस के हिसाब से तो ये अपने बजट में खड़ा भी उतरा है। अब इसके ओवरऑल लुक की बात करते हैं। आप ओवरऑल लुक तो यहाँ से देख सकते हैं कैसा है। अब इसके कुछ स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करते हैं। इसमें जो डिस्प्ले साइज़ दिया हुआ है वो है सिक्स सिक्स पॉइंट फाइव इंच का, यार पाँच इंच से तो ज़्यादा ही है, छः इंच से भी ज़्यादा का फ़ोन है। और एच डी प्लस डिस्प्ले है तो मेरे हिसाब से बहुत अच्छा है। और अब इसके बैक की बात करते हैं तो इसमें बैक में देख सकते हैं, आवाज़ भी करके दिखाता हूँ मैं, प्लास्टिक बॉडी दी हुई है। बट इसका जो एक अच्छा पॉइंट जो मेरे को लगता है, इसका एक जो यूएसबी वाला पॉइंट जो मेरे को लगता है, इसमें साइड में दिया गया है फिंगरप्रिंट सेंसर, जो मेरे हिसाब से बहुत अच्छा है। क्योंकि मैं बैक साइड में देख देख के सच बता रहा हूँ, दो साल से इतने फ़ोन्स देख लिए हैं, बैक साइड में वो उसके सेंसर्स लगे हुए हैं कि मैं बिल्कुल बोर हो जाता हूँ। अब इसके कैमरास वगैरह की बात करते हैं, इसमें देख देख सकते हैं आप तीन कैमरास दिए हुए हैं बैक साइड में। पहला है तेरह मेगापिक्सल का कैमरा है, दूसरा है दो मेगापिक्सल का और तीसरा भी है दो मेगापिक्सल का, जो मेरे हिसाब से बहुत ओके है। क्योंकि यार ये जो बजट के अंदर आ रहा है, इसमें I know और भी अच्छे फ़ोन्स के वो आते हैं बट उनमें ऐसा सेंसर नहीं होता जो इनमें होता है। वीवो वगैरह के फ़ोन में एआई बहुत अच्छी होती है और इनके सेल्फीज़ और कैमरास की तो लाजवाब है। अब इसके फ्रंट कैमरा की बात करते हैं, इसमें फ्रंट में जो देख सकते हैं नॉच डिस्प्ले दी हुई है और डिस्प्ले की बात कर रहे हैं तो अच्छी लग रही है मेरे को, क्योंकि एच डी प्लस डिस्प्ले तो अच्छी लग रही है। कैमरा जो फ्रंट में दिया है वो है एट मेगापिक्सल का कैमरा। अब इसके लुक की बात आप देख ही सकते हैं कैसा है। इसमें जो आजकल मैं बहुत फ़ोनों में देख नहीं पाता वो है इसमें 3.5 mm का जैक दिया हुआ है ऑडियो सपोर्ट के लिए, क्योंकि ये सबसे अच्छी चीज़ है इन फ़ोन्स में, क्योंकि यार टाइप सी और इनके केबल्स बहुत जल्दी टूट भी जाती हैं और लगती भी नहीं और मिलती तो यार काफ़ी महंगी हैं। अमेज़ोन वगैरह इस पर तो मैंने बहुत देखी हैं। और इसमें बट एक जो डिसअपॉइंट वाली चीज़ मेरे को लगती है, इसमें टाइप सी का सपोर्ट दे देना चाहिए था, यूएसबी का सपोर्ट दिया हुआ है, टाइप सी का दे देना चाहिए था। मेरे को अच्छी नहीं लगी ये बात, मैं वीवो की तरफ से बोलना चाहता हूँ यार प्लीज़ इसमें टाइप सी भी लेके आ जाओ, जो इस बजट के अंदर फ़ोन आ रहे हैं उसमें टाइप सी भी जल्दी से जल्दी ले आओ। अब इसमें बैटरी वगैरह की बात करते हैं, इसमें दी गई है पाँच हज़ार एम एच की बैटरी, जो ऑलमोस्ट डेढ़ से दो दिन निकाल देगी, क्योंकि इसका बैटरी बैकअप बहुत अच्छा है। मैं खुद दो दिन से यूज़ कर रहा हूँ तो बैटरी बैकअप तो अच्छा है ही। बहुत से लोग पूछते हैं कि इसमें सिक्योरिटी का क्या काम आएगा। अब सिक्योरिटी का एक स्पेसिफिकेशन फीचर स्पेसिफाई फीचर बता दूं, इसमें दो सिक्योरिटी की चीज़ें दी हुई हैं। एक तो फिंगरप्रिंट सेंसर दिया, स्कैनर दिया ही हुआ है साइड में, बैक में तो देख के सब बोर ही हो गए थे। और इसमें फेस अनलॉक भी है जो मेरे को अच्छा लग रहा है, क्योंकि यार बैक साइड में तो देख देख के थक गए थे। और इसमें जो फिंगरप्रिंट सेंसर है वो फास्टेस्ट बताया जा रहा है वीवोस के फ़ोन्स में, तो देख सकते हैं। अब इसका ओवरऑल लुक मेरे को तो अच्छा लगा है। अब इसके प्रोसेसर वगैरह की बात करते हैं, इसमें दिया गया है MediaTek Helio G eighty octa core processor. अब इसके नंबर वाइज से मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि यार नंबर्स में बताने लगा तो अब बहुत परेशानी हो जाती है, मैं खुद कंफ्यूज हो जाता हूँ, आपको तो बहुत दूर की बात है। तो ये इस बजट के हिसाब से जो फ़ोन है वो मेरे हिसाब से तो अच्छा ही है। इसके कुछ कैमरा सैम्पल्स भी मैं आपको लोगों को दिखा देता हूँ। फ्रंट का पहले मैं अपनी सेल्फी लेके देख लूँ कैसी आ रही है, तो फ़ोटो तो अच्छी आ रही है और कॉन्ट्रास्ट भी अच्छा है इसमें। बाकी देखते हैं यार कितने स्पेसिफिकेशंस और सेल्फी भी आप देख सकते हैं, ऑलमोस्ट अच्छी आ रही है यार, इस बजट के अंदर आ रही है तो ठीक है। और वीडियो एंड करने का टाइम आ गया और इसके बजट रिवील का टाइम भी आ गया, जिसका आप लोगों को काफ़ी देर से इंतज़ार था। आप लोग भी सोच रहे हो काफ़ी देर से स्पेसिफिकेशंस बताया जा रहा है बट बजट नहीं बता रहा है। तो ये मैं बजट और प्राइस वगैरह यार जो भी होता है मैं इसमें बता देता हूँ, वीडियो के एंड में तो मैं बता ही देता हूँ। ये मिलेगा आपको ऑफलाइन मार्केट में, दोबारा बता देता हूँ, ऑफलाइन मार्केट में मिलेगा, ऑनलाइन कहीं भी नहीं मिलेगा ये आपको।
ऑफलाइन मार्केट में इसका जो प्राइस है वो है बारह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये, दस रुपये कम है तेरह हज़ार रुपये में। और स्पेसिफिकेशंस के हिसाब से मेरे को ओकेश सा फ़ोन लग रहा है ये। ज़्यादा रिकमेंड भी नहीं कर सकता मैं किसी को, बट पंद्रह हज़ार से जिसके अंडर का बजट है मैं उसे रिकमेंड कर सकता हूँ, क्योंकि ये पहली बात तो ये लाइट वेटेड है और जिसको बड़ा फैबलेट टाइप का फ़ोन चलाने की आदत है ये बिल्कुल रिकमेंडेड है मेरी तरफ से, तो अच्छा है ये। तो बस इतना था इस वाली वीडियो के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर करिएगा, और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले जाके सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन आता है उसके साथ ज़रूर दबाएं ताकि आपको फर्दर नोटिफिकेशंस मेरी वीडियोस की सबसे पहले मिल सकें। और अगर आपने मेरे को इंस्टा और facebook को फॉलो नहीं किया तो यहाँ और यहाँ उसके स्क्रीनशॉट्स डाल दूँगा अपनी आईडीज़ के, और डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा तो आप जल्दी से जल्दी फॉलो कर लीजिएगा। और लास्ट में एक बात ज़रूर कहूँगा यार, एक जो पूरी वीडियो बनाई जाती है उसका ना कमेंट ज़रूर करिएगा, ताकि कमेंट में पढ़ के देख सकूं कि यार कुछ कमी तो नहीं थी जो वीडियोस मैंने बनाई है, तो ज़रूर कमेंट करिएगा, क्योंकि आपका कमेंट मेरे लिए बहुत वैल्यूएबल होता है और एज अ फीडबैक के लिए मेरे लिए काम आता है। तो मैं आपसे नेक्स्ट वाले वीडियो में मिलूँगा। Bye bye.